पाकिस्तान से घुसपैठ की कोशिशों को नाकाम करने के लिए भारत ने अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर इलेक्ट्रॉनिक दीवार खड़ी कर दी है। जम्मू में अंतर्राष्ट्रीय सीमा के दो हिस्सों में अपनी तरह का यह पहला हाईटेक सर्विलांस सिस्टम तैयार किया गया है। इसकी मदद से जमीन, पानी और हवा में एक अदृश्य इलेक्ट्रॉनिक बैरियर होगा, जिससे सीमा सुरक्षा बल को घुसपैठियों को पहचानने और मुश्किल इलाकों में घुसपैठ रोकने में मदद मिलेगी। गृह मंत्री राजनाथ सिंह सोमवार को जम्मू में दो पायलट प्रोजेक्ट को लॉन्च करेंगे। एक प्रोजेक्ट के तहत जम्मू के 5.5 किलोमीटर का बॉर्डर कवर होगा। इस प्रणाली को कॉम्प्रिहेन्सिव इंटिग्रेटेड बॉर्डर मैनेजमेंट सिस्टम CIBMS का नाम दिया गया है। आइए समझते हैं कि कैसे काम करता है ये। पाकिस्तान की तरफ से अक्सर रात के समय और ऐसे इलाकों में घुसपैठ होती है जहां इलाका समतल नहीं है। अब CIBMS के तहत कई आधुनिक सर्विलांस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाएगा। इसमें थर्मल इमेजर, इंफ्रारेड और लेजर बेस्ड इंटीग्रेटेड अलार्म की सुविधा होगी, जिसकी मदद से एक अदृश्य जमीनी बाड़, हवाई निगरानी के लिए एयरशिप, नायब ग्राउंड सेंसर लगा होगा, जो घुसपैठियों की किसी भी हरकत को भांप कर सुरक्षा बलों को सूचित कर देगा। गृह मंत्रालय के एक अधिकारी ने बताया है कि भारत में इंटीग्रेटेड बॉर्डर मैनेजमेंट सिस्टम पर आधारित यह वर्चुअल फेंस अपनी तरह का पहला प्रयोग है। अधिकारी ने कहा है कि CIBMS को ऐसे इलाकों की सुरक्षा के लिए डिजाइन किया गया है जहां फिजिकल सर्विलांस संभव नहीं है, वह चाहे जमीनी इलाके के कारण हो या नदी वाले बॉर्डर। न्यूज़ टाइम्स के लिए अभिषेक मिश्रा की रिपोर्ट।
सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और हर अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को दबाएँ।